हेलो, राम राम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ chhole सफ़ेद चने की, वो भी बेसिक चीज़ों में, जो घर में चीज़ें होती हैं उन्हीं से मैं बनाऊँगी। ना ढाबा स्टाइल ना restaurant style, बिल्कुल देसी तरीके से बनाएंगे आज इसे। तो आप बने रहिएगा वीडियो में, वीडियो स्किप मत करिएगा, आप पूरा वीडियो देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। तो चलते देखते हैं। ये मैंने सोया बड़ी एक कटोरी भिगो के और इसका पानी मैं निकाल ली थी, देख लीजिए। तो निकाल के मैं इसे रख दी थी और chhole भी मैं उबाल के फिर रखी थी, क्योंकि ज़्यादा टाइम हो जाता है, वीडियो आप लंबी हो जाती है, तो इसलिए मैंने इसे भी उबाल के रख ली थी और उसका भी पानी निचोड़ के रख ली थी। और इधर मैं दो आलू ली हूँ, चार प्याज था और एक टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, ढेर सारा लहसुन और चार हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये मसाले भी अपने बेसिक जो अपने मसालदानी में है वही यूज करेंगे, कोई बाहर का मसाला नहीं यूज करेंगे। जो हम डेली रूटीन में यूज करते हैं मसाले वही डालेंगे और बहुत ही टेस्टी बन के आएगा छोला। तो देख लीजिए, इन सारे चीज़ों को मिला के जैसे हम गांव में और घर पे बनाते हैं ज़्यादातर ऐसे chhole, तो आज उसी स्टाइल में और झटपट बन जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत ही आसानी तरीके से बन जाती है। अब इनको हम काट लेंगे, मोटे मोटे टुकड़े में काटेंगे क्योंकि हम मसाला पीस के नहीं बनाएंगे। और ये मैंने सरसों का तेल ले रखा है, ये तीन चम्मच तेल है सरसों का। सरसों के तेल में सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी होती है तो हम सरसों के तेल में ही बनाएंगे। अब इन जो प्याज और टमाटर है इनको हम मोटा मोटा काटेंगे क्योंकि मसाले हम कुकर में बनाने वाले हैं। इसे पीसना नहीं है, इसे हॉस्टल वाले बच्चे या बाहर जो रहते हैं जिनके पास मिक्सी नहीं होती है, मसाले पीसने का झंझट होता है, तो वो इस चीज़ को, इस chhole को ज़रूर बनाएंगे, बहुत ही झटपट बन जाएगा कुकर में। तो मैं इसे काट ली हूँ, देख लीजिए। ये मोटा मोटा मैंने प्याज को काट रखा है। आप यही सोच रहे होंगे इतने मोटे हैं ये, तो ये इतने मोटे हैं ये फिर अच्छे से गल जाते हैं, उसमें ज़्यादा पतला करने से जलने लगते हैं। तो ये हरी मिर्च मैंने काट ली है मोटी मोटी, एक इंच जो अदरक का टुकड़ा था उसे कद्दूकस कर ली थी। और टमाटर को भी मैं काट ली हूँ, लहसुन को मैं काटी नहीं थी, बस ऐसे ही था। और मैं अब इधर कुकर को चढ़ा दूँगी गैस पे गर्म होने के लिए।
कुकर को अच्छे से गरम कर लेंगे। कुकर मेरे अच्छे से गरम हो चुका है। अब हम इसी में वो सरसों का तेल डालेंगे। तेल को भी अच्छे से गरम करेंगे। जब तेल गरम होती है तो सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी बनती है, नहीं तो तेल कच्चा रह जाता है फिर। तो अब इसमें जैसे तेल डालेंगे, तेल गरम हो जाएगा तो आधा स्पून हम इसी में जीरा डालेंगे और जीरा चटकने लगा। उसके बाद हम इसमें तेज़ पत्ता डालेंगे। तो ये तेज़ पत्ता एक ही है, तोड़ के दो हो गया है तो इनको भी हम इसी में डाल देंगे। तेज़ पत्ते से स्वाद अच्छी आती है chhole की। अब इसी में मैं लहसुन डाल दूँगी और इसी के साथ मैं इसमें डाल दूँगी हरी मिर्च। अब मैं डाल दूँगी इसी में, इनको थोड़ा सा भूनूँगी लाल होने के लिए। जब थोड़ा सा ये भुन जाते हैं तो इसी में हम प्याज डाल देंगे। इन्हें हमें ज़्यादा नहीं जलाना होता है, बस हल्का हल्का सुनहरा करना होता है। इसे ज़्यादा नहीं भूनते हैं, नहीं तो इसका टेस्ट बढ़िया नहीं आता है। तो प्याज को भी हम पिंक कलर तक करेंगे क्योंकि ज़्यादा नहीं इसे जलाना है, तभी तो बढ़िया मीठा मसाला बनता है इसका। तो प्याज का भी कलर देख लो, चेंज हो गया है। अब हम इसी पे टमाटर डाल देंगे। अब टमाटर को भी थोड़ा सा इसी में भूनेंगे, उसी के साथ मैं अदरक भी डाल दी थी। अब इन सारों चीज़ों को दो मिनट तक इसी में भूनते हैं और इसे भूनने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे, क्योंकि जब टमाटर डालते हैं ना तो नमक भी बहुत ज़रूरी होता है साथ में डालने के लिए, क्योंकि नमक ही है कि जो इन्हें अच्छे से गला देता है। तो मैंने इसमें अपने स्वाद के हिसाब से नमक डाल दी थी और मैं मसाले भी इसी में डाल दी थी। धनिया पाउडर था एक चम्मच, आधा स्पून गरम मसाला था, आधा स्पून हल्दी पाउडर था, वो मैं भूल गई, आप लोगों को नहीं दिखा पाई। तो मैं मसाले भी इसी में डाल दी हूँ, देख लो आप। इसमें कुछ ज़्यादा मसाले नहीं थे।
अब गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और मैं इसमें कम से कम चार से पाँच स्पून पानी डाली थी ताकि मसाले जले ना और उसको बंद करके मैं कुकर को गैस पे चढ़ा दी थी और कम गैस का फ्लेम लो कर दी थी ताकि एक सीटी आ जाए और फिर बंद कर देते हैं क्योंकि अपने आप से ही उसका स्टीम निकलता है, निकालना नहीं होता है। और दूसरी तरफ़ मैं कढ़ाई रख दी थी, उसमें एक स्पून की करीब सरसों का तेल डाल दी थी और ये जो सोया बड़ी है, इसको हम उसी में फ्राई करेंगे क्योंकि जब फ्राई हो जाता है तो उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसलिए हल्का सा इसको फ्राई करेंगे, इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। इसमें से कच्चापन भी निकल जाता है बिल्कुल। तो अब इसी में मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा नहीं, चुटकी से ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे क्योंकि हमने सब्ज़ी में डाल रखा है। तो हम अपने चुटकी से ही पूरी एक चुटकी नमक इसमें डालेंगे। देख लो आप, ज़्यादा नहीं नहीं तो सब्ज़ी में भी नमक है, सब्ज़ी तेज़ हो जाएगी नमक उसमें। अब फिर इनको अच्छे से एकदम गोल्डन ब्राउन भुनेंगे, अच्छे से कलर आ जाएगा इसका। देख लो आप, इसका एकदम बढ़िया से कलर चेंज हो गया है। अब ये सोया बड़ी मेरा हो गया है, मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी। देख लो आप, अब इसको ऐसे ही छोड़ देंगे इसी कढ़ाई में। कढ़ाई गर्म है तो तब तक हम सोया बड़ी को कढ़ाई में ही रहने देंगे। और उधर मैंने गैस सीटी दे दिया था, एक सीटी, तो उसका स्टीम भी निकल गया है, अपने आप ही से निकलता है, निकालना नहीं होता है। तो अब निकल गया है तो हम उसे खोल के देखेंगे। देख लो आप, स्टीम निकल गया है पूरा। अब इसे खोल के नीचे उतार के मैं इसे खोल रही हूँ। देख लो कितना सुंदर लग रहा है, ये पूरी तरह गल गया है। अब करछी के मदद से हम इसे चलाएंगे। देख लो कितना सुंदर लग रहा है। अब इसी करछी से ऐसे दबा दबा के पूरे जो प्याज और टमाटर हैं उनको अच्छे से मैश कर लेंगे। ये तो गल गए हैं, लेकिन इसमें जब करछी को ऐसे ऐसे दबा देते हैं तो सारे मसाले अच्छे से हो जाते हैं। जैसे लगता है कि पिसा हुआ है, लेकिन देख लो पिसा हुआ नहीं था। तो इसलिए झटपट मसाला पीसने का झंझट नहीं रहता है। देख लो अच्छे से गल गई है, कोई कहेगा ही नहीं कि ये मसाले कुकर में बनाए गए हैं, जैसे लग रहा है पिसा हुआ मसाला था। तो इसको करछी से अच्छे से जब ऐसे हिला लेते हैं तो ये बढ़िया हो जाता है पूरा। अब इसे मैं गैस पे चढ़ा दी थी और थोड़ी देर एक मिनट के लिए मैं गैस पे भी इसको भून ली थी ऐसे ही खोल के ढक्कन को। और जब ये भून जाएगा तो हम इसी में अब ये जो chhole उबाल के रखी थी इसको भी मैं इसी में डाल दूँगी।
और इसी के साथ हमने आलू और सोया बड़ी सारे को डाल दिया था और डाल के सारे को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको भी हम एक से दो मिनट तक इसी में ऐसे ही भूनेंगे। गैस का फ्लेम मेरा तेज़ है तो ऐसे इसको दो मिनट तक भून लेंगे। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ तो एक गिलास मैंने पानी ये डाल दी। पानी अभी कम है, इसमें पानी और पड़ेगा। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। तो इसमें मैं पूरा दो गिलास पानी डाली थी। देख लो, ये एकदम बढ़िया हो गया है। थोड़ा सा पानी आप चाहो तो बढ़ा सकते हो इसमें, क्योंकि ये जब chhole उबल मतलब पक जाते हैं तो पानी सोखते भी हैं। बहुत जैसे किसी को गाढ़ा पसंद आता है, किसी को लिक्विड वाला तो आप अपने हिसाब से डाल लेना और ढक्कन को बंद करके तेज़ गैस पे पूरा फुल करके एक सीटी आने के लिए छोड़ देंगे। और जब ये सीटी आ जाए तो इसका स्टीम निकालना नहीं है, वो अपने आप से ही निकल जाएगा। और जब ये देख लीजिए, मेरी सीटी आ गई थी, मैं बंद कर दी थी और ये अपने आप ही निकल गई है। और देख लो कितना सुंदर लग रहा है, chhole बनके पूरी तरह तैयार हो गया है। देख लो आप, कितना झटपट, कितना आसानी से बन जाता है कम चीज़ों में ही। ज़्यादा इसमें मैंने मसाले या ज़्यादा कोई ऐसी चीज़ें नहीं डाली थी। देख लो आप कितना बढ़िया लग रहा है। तब ये सर्व करने के लिए पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। आप मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा। आप लोग के कमेंट से और लाइक से मोटिवेशन मिलता है। देख लीजिए कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही टेस्टी है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा। और अब मैं हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए सबको बाय बाय।